हेलो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो प्रिंटर और SPI special होने वाला है SMT Department के लिए तो दोस्तों आप लोगों को अगर मन में आ रही है प्रिंटर और SPI से रेलेटर किसी तरह की डाउट तो ये वीडियो आपके लिए काफी helpful होने वाला है तो दोस्तों अगर किसी तरह की आपको SMT Department में किसी तरह की question आपके मन में आए तो जरूर आप comment किजेगा आपको जरूर पयास करेंगे answer देने के लिए तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी helpful होगा interview face करने के लिए तो दोस्तों basically printer or SPI से related हम अच्छी तरह से बात करेंगे तो इस वीडियो में आप आंत तक बने रही है अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो like तो करे लिजेगा साथी आभी subscribe कर लिजे ताकि इस तरह का informative वीडियो आपको SMT से related और earning tips से related कैसे आप part time में earn कर सकते हैं काफी सारे website से और तो कैसे earning करना इस से related हम इस topic पर बात बताते रहते हैं आप लोगों को तो दोस्तों इस वीडियो में तक आप बने रही है आप देख रहे हैं RRJW कुस्वा YouTube चनल अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों like कर लिजे तो बात करते हैं printer की तो देखिए SMT department में जो सभी machine होते हैं SMT process की आप लोगों को basically पता ही होगा लेकिन हम short में एक बार बता देते हैं जिन लोगों को पता नहीं है उन लोगों को भी पता चल जाएगा और आप लोग note कर लिया कीजिए और ध्यान रखा कीजिए और दोस्तों आप लोगों के लिए हम ऐसे कुछ website की link देदेंगे SMT की website की जहां से आप लोग बिलकुल हिंदी में आसानी से आप लोग पढ़ सकते है SMT department के बारे में और किसी तरह की दिक्कत आए तो जरूर हमें comment कीजिएगा तो finally हम process की बात करें SMT process की तो सबसे पहली machine होती है loader तो कुछ company में इसको दोस्तो input भी कही जाती है loader के बाद जो second machine होती है वो printer हो जाती है जिसके बारे में इस वीडियो में पूरी तरह सर्चा करेंगे printer के बाद SPI होती है SPI को बोला जाता है solder paste inspection यहीं कि printer machine पे जो solder paste मतलब लगाई जाती है उसका inspection कौन करती है SPI के माध्यम से की जाती है उसके बाद SPI के बाद आ जाता है NXT NXT जो होती है एक company का नाम है NXT company है कोई machine का नाम नहीं है इसका man machine का नाम है NXT के नाम से ही चर्चा की जाती है लेकिन machine का नाम है pick and place machine कई जगा इस machine को mounter भी बोले आते हैं तो आपनों confuse मत होईएगा NXT, mounter और pick and place machine तीनों एक ही machine को कही जाती है NXT के बाद जो आती है हम बात करें तो बहुत सारे जगा pre-AY होती है 90% company में pre-AY होती है यहनी कि जो ए-वाई का मतलब होता है automatic optical inspection यहनी कि reflow से पहले मतलब pre-AY करने के लिए करने के बाद जो कोई defect अगर component में आती है तो वो easily repair हो जाती है तो आप लोग confuse मत होईएगा defect तीन जगा आते हैं mounting line पे पहले आप SPI पे defect आती है किस तरग defect आती है solder paste से related और pre-AY पे defect आती है components related pre-AY के बाद आता है reflow, reflow में क्या होता है कि heating zone होता है यहनी कि heating की जाती है 28 degree से लेकर के 182 degree तक और कई जगा 200-80 degree तक भी होते हैं temperature तो आप लोग confuse मत होईएगा आप लोग directly बेहिचक आप लोग को confidence होना चाहिए interview के time में और आप लोग बेहिचक जवाब दीजे आप लोग का interview में selection पक्का होने वाला है और reflow के बाद सबसे last में post y होता है जहां पे final SM mounting complete हो जाती है PCV की और वहां पे inspection की जाती है automatic inspection component की की जाती है जो वहां पे अगर defect कोई मिलता है तो repair हो जाता है repair के लिए भेजना पड़ता है लेकिन reflow से पहले होता है प्रिपे प्रिवाई पे तो वहां पे easily repair हो जाता है और इस वीडियोगे हम बात करेंगे special रूप से printer और SPI की तो दोस्तों printer पे solder paste use की जाती है इसके लिए कुछ terms and conditions होते हैं आप interview में जाएंगे तो वहां पे आपको पूछे जाएंगे कि जैसे कि सबसे पहले आप printer machine पे जाएंगे तो क्या करना है तो वहां पे stencil होती है जिसके माध्यम से solder paste print होती है आप लोग कई बार देखे भी होंगे हम वो इससे fix दे दिये आप लोग देख सकते हैं इस तरह की stencil होती है कई company में इससे different भी होती है इस stencil को clean करने का process होता है साफ करना पड़ता है cleaning room होते हैं कई जगा और कई जगा नहीं भी होते हैं तो उसको clean करने का solder paste आपको मंगमानी पड़ती है solder paste जब warehouse से आती है तो वहाँ पर क्या होता है कि आप लोग बिना डगकन खोले उसको 12 आवर तक use कर सकते हैं 12 गंटे तक अगर आप डगकन को खोल दिये तो सिर्फ 30 मिनट तक ही use कर सकते हैं और जो उसके बाद डगकन खोलने के बाद solder paste जो होता है उसको मिलाना परता है मिलाने के लिए कई बार आपको पूछे जाएंगे कि किस चीज से मिलाते हैं जो मिलाने वाला होता है ये तो इसका नाम है S पे चुला यहां दोस्तों S पे चुला इसका नाम है S पे चुला के माध्यम से solder paste को हम लोग mix कर लेते हैं mixing time कई बार पूछे जाएंगे काफी important printers के लिए कि पूछे जाएंगे कि solder paste का mixing time कितना होता है तो average 3-5 minute mixing time होता है 3-5 minute आप mix कर दिये solder paste को तो उसके बाद इसका life हो जाता है 4 hours यानि 4 गंटे तक इस solder paste को यूज कर सकते हैं 4 गंटे से अगर जाएदा हो गया तो इस solder paste में विलकुल भी यूज नहीं कर सकते हैं लेकिन बिना solder paste को mix किये हुए आप आदे गंटे तक यूज कर सकते हैं जब mix कर दिये तो 4 गंटे तक यूज कर सकते हैं अगर डखकर नहीं खोले तो 12 गंटे तक यूज़ कर सकते हैं तो यह solder paste के कुछ rules and term and conditions हैं कई सारे जगह same rules सलते हैं 90% company में और 10% में different भी हो सकती है लेकिन आप interview के लिए गए हैं तो आप confidence के साथ बोलेंगे तो आपकी selection पक्की है तो हम बात करें SPI की जो solder paste हम लोग अभी लगाएं मसीन में और यह मसीन जो एसे एसे इसे इसे इसेंसिल के माध्यम से board के उपर print कर दी solder paste अब यह board conveyor weld के माध्यम से आगे की और जाती है और SPI पर चल जाती है SPI पर होती क्या यह मसीन है और यह solder paste को inspection करती है inspection करके इसका fox call लेकर के आपको display वे भेजेगी वहाँ पे good और bad इस तरह से आपको display होगा अगर good है तो अच्छा है automatic जाना ही है और अगर bad आ रहा है तो आपको inspection करना परेगा क्या इसमें defect आया तो commonly आपको question SPI से यही पूछे जा सकते हैं आठ से 10 मुखरूप से यहाँ पे defect आते हैं लेकिन आपको पूछे जाएंगे यहाँ पे commonly जायदातर मुखरूप से किस तरह का कौन-कौन से defect आते हैं SPI के उपर तो आपको ध्यान में रखना SPI पे जो भी defect आता है वो solder waste से related defect ही होता है और क्या defect होता है bridge आ जाता है bridge आ जाता है और दूसरा shift आ जाता है कई बार क्या होता है component एक मालन के चलिए LCR component के हम बात कर लें resistance लगाना है और capacitor लगाना है दोनों का जो solder waste है वो एक दूसरे एक साथ shift हो गया तो यह क्या होता है defect हो गया जिस मात्रा में लगाना था solder waste ले उससे कम हो गया लेस हो गया और एक बार कई बार क्या होता है over solder waste आ जाता है तो over waste आ जाता है तो over solder आ जाता है तो इनको over solder या over waste भी बोल जाता है यह निकि जर्वास से ज्यादा लग गया तो यह over solder हो गया तो इस तरह की defect आते हैं तो आप लोगों को जैदा घावरानी के जुरत नहीं है आप लोगों को printer और space related अगर interview देने के लिए जा रहे हैं तो इतना में आप लोग qualify कर जाएंगे interview और आप लोगों को ध्यान में रखना सबसे main important printer की बात है कि mixing time तीन से पांच मिनट होता है यह आपको मुखरूप से ध्यान मी रखना क्योंकि जैदातर हम देखे interview में यह question जरूर पूछते हैं तो आप लोगों के यह भी ध्यान मी रखना जैसे basic सी बात है SMT की surface mounting technology फुल फॉर्म आप लोगों को ध्यान मी रखना है अगर आप लोगों को फुल फॉर्म में दिक्कत आ यह SMT से related तो हम नीचे description में link दे दिए website का website पर जाकर के easily आप SMT department के कई सारे फुल फॉर्म को आसानी से जान सकते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर हमें comment करके बताए इस वीडियो को like कर लिजे साथी subscribe कर लिजे इस channel को ताकि इस तरह का informative वीडियो आ ने मात्रम